Welcome to the SP Sharma classes. आज जो हम कर रहे हैं वो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक के बुक से क्वेश्चन नंबर 83 से हम लोग करना स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 83 में आपसे ये कहा गया है the base और radix of the number system such that the following equation hold is. Basically आपसे ये कहा गया है कि एक इक्वेशन है which is 312 upon में 20 is equal to 13.1 और आपसे कहा गया है कि इस नंबर सिस्टम का बेस क्या होगा। तो हम मान लेते हैं कि इस नंबर सिस्टम का जो बेस है वो r है। अब हम इसको सॉल्व करते हैं। आपको पता होना चाहिए कि एब्सोल्यूट वैल्यू कैसे निकालते हैं। यहाँ से स्टार्ट करते हैं, जैसे ये 312 है और इसका बेस r है, तो हम r की मल्टीप्लाई, r की पावर 0 की मल्टीप्लाई 2 से करेंगे, r की पावर 1 की मल्टीप्लाई 1 से करेंगे और r की पावर 2 की मल्टीप्लाई 3 से करेंगे। बेसिकली LSB से स्टार्ट करके हम MSB की तरफ जाएंगे और r की पावर 0 से स्टार्ट होकर अप टू इंक्रीमेंट होता जाएगा। तो सेम प्रोसेस हम अगर हम यहाँ करें तो ये ऐसा हो जाएगा 3r square plus r plus 2 और ये नीचे हमारा हो जाएगा 2r और 0 की मल्टीप्लाई करेंगे तो वो 0 ही रहेगा। और इस तरफ अगर हम देखें तो ये हो जाएगा r plus 3 plus, ये पॉइंट के बाद जो होगा वो उसकी मल्टीप्लाई इस तरीके से होगी 1 इंटू 1 की पावर r, 1 की power r is nothing but r की पावर -1 से मल्टीप्लाई हुआ। इसको अगर हम थोड़ा सॉल्व करें तो ये कुछ इस तरीके से बन जाएगा 3/2 r plus 1/2 plus 1 upon में r is equal to r plus 3 plus 1 by r। ये बेसिकली कुछ नहीं किया, ये जो डिनोमिनेटर था उसको इंडिविजुअल के नीचे रख के हमने ये सॉल्व कर दिया। अब आप देखेंगे ये 1 बाई r 1 by r से कैंसिल हो जाएगा। अब ये इस तरीके से हो जाएगा 3r plus 1 is equal to r plus 3। ये जो इनका बेस में 2 था ये एलसीएम ले लिया तो इस तरफ ये 2 इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब अगर हम इसे सॉल्व करेंगे तो 3r plus 1 is equal to 2r plus 6, plus का 2r इस तरफ आके माइनस का 2r हो जाएगा तो 3r में से 2r गया, आपके पास बचा r। ये 6 है, प्लस का 1 इधर आके माइनस का 1 तो ये हो जाएगा 5, 6 माइनस 1 is 5। तो यहाँ पर r की वैल्यू 5 आ गई। अब ऑप्शन में देख लीजिए कि किसके पास आपका 5 है, तो ए ऑप्शन हमारा 5 है, तो इस नंबर सिस्टम का बेस जो होगा वो 5 होगा। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है 84। इसमें ये पूछा गया है consider the following equation 1 2 3 5 sorry 1 2 3 जिसका कि बेस 5 है is equal to x 8 और बेस y है। तो आपसे एक पूछा गया है कि x और y जो है अननोन है, तो इसके पॉसिबल नंबर ऑफ सॉल्यूशन कि x और y के ऐसे कितने सॉल्यूशन हो सकते हैं। तो इसके लिए हम देखते हैं हम क्या कर सकते हैं।
पहले हम इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू निकालते हैं। तो अगर हम यहाँ निकालेंगे तो ये 1 इंटू 5 की पावर 2 प्लस 2 इंटू 5 की पावर 1 प्लस 3 इंटू 5 की पावर 0, जैसे हमने लास्ट क्वेश्चन में किया था, सेम एज it is. यहाँ पे हम करेंगे तो x into Y की पावर 1 प्लस 8 इंटू वाई की पावर 0। इसको अगर आप थोड़ा सॉल्व करें तो ये हमारा 25 प्लस 10 प्लस 3 हो जाएगा, is equal to x y plus 8। अगर आप इसे अब सॉल्व करेंगे तो ये 38 और 38 माइनस 8 इक्वल टू xy, ये इक्वल है, which is 30 equal to x y। अब आप देखेंगे कि x और y दो वेरिएबल है और उनका प्रोडक्ट 30 है, तो x और y के ऐसी क्या क्या पॉसिबल वैल्यूज हो सकती हैं जिसमें कि प्रोडक्ट जो हमारा वो 30 होगा। तो ये हम इसके लिए ऐसे कर लेते हैं, यहाँ मान लेते हैं x और ये y। तो x की वैल्यू 1 हो सकती है तो यहाँ पे y की वैल्यू 30 होगी। x की वैल्यू अगर 2 हुआ तो y की वैल्यू 15 हो जाएगा। x की वैल्यू अगर 3 हुआ तो 3 10 या 30, 4 में नहीं होगा आपका, 5 6 या 30। इसी तरीके से और अगर हम करें तो 15 2 एंड 31 भी हो सकता है। तो यहाँ पर एक चीज और आप ध्यान से देखेंगे कि ये जो है x और y, इस नंबर सिस्टम का बेस जो है वो y है। That mean जो y की जो वैल्यू होगी वो हमेशा x से बड़ी होगी। क्यों x से बड़ी होगी? क्योंकि कभी भी ऐसा नहीं हो सकता, जैसे यहाँ पे आप देखिए इसका बेस 5 है तो यहाँ पे जो पॉसिबल डिजिट है वो 0 to 4 होगा, मतलब कभी भी 5 भी नहीं आ सकता। तो यहाँ पर भी यही होगा कि जो y की वैल्यू है वो हमेशा x से बड़ी होगी। तो y की वैल्यू x से बड़ी देखिए इस केस में भी है, इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है। अगर आप चौथा देखते हैं, अगर हम एक और केस बना ले, जैसे कि अगर मैं यहाँ बोलूँ 6 और 5, 6 5 या 30 होता है, बट यहाँ पर x की वैल्यू बड़ी हो रही है which is not possible. अगर मैं इसको उल्टा करके और बोलूँ 10 और 3, ये भी नहीं पॉसिबल है। 15 and 2 which is not possible, 30 and 1 which is also not possible. तो चारों ये ऑप्शन पॉसिबल नहीं हो पाएंगे इस सिचुएशन के कारण। तो सिर्फ ये कंडीशन सेटिस्फाई होंगी तो नंबर ऑफ जो सॉल्यूशन आएंगे वो आएंगे आपके पास 4 सॉल्यूशन आ जाएंगे। तो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसमें हम थोड़ा सा करेक्शन करेंगे। इस ऑप्शन को अगर आप ध्यान से देखो तो मैंने क्या किया, यहाँ पे x की वैल्यू 5 और y की वैल्यू 6, इसमें अगर हम पुट करें तो x की वैल्यू 5 और ये रहा 8 और y की वैल्यू जो है वो है 6 है, which is not possible, क्योंकि यहाँ पर आप देखिए बेस 6 और वैल्यू इनर वैल्यू जो है वो ग्रेटर है, तो ये वाला सॉल्यूशन भी पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो सिर्फ ये 3 पॉसिबल सॉल्यूशन होगा, तो ऑप्शन आपका 4 ना होके 3 हो जाएगा।
Now move to the question number 85। 85 में हमसे ये कहा गया है कंसीडर the equation 43 जिसका कि बेस x है is equal to y3 जिसका कि बेस 8 है। और अब आपसे ये पूछा गया है कि x और y की वैल्यू अननोन है, तो इसमें भी आपका पॉसिबल सॉल्यूशन बोलना है। तो सबसे पहले हम इसमें एक चीज समझ लेते हैं, ये बिल्कुल पिछले वाले क्वेश्चन की तरह है। एक चीज तो ये कि जो x की वैल्यू होगी वो ग्रेटर देन 4 होने वाली है। क्यों होने वाली है 4? क्योंकि यहाँ पे 4 यूज हो चुका है, तो 0 1 2 3 ऐसा कुछ, और 4 यूज हो नहीं सकता, 5 से बड़ी वैल्यू, 5 या 5 से बड़ी वैल्यू होगी। और दूसरी ये चीज है कि जो y की वैल्यू है वो लेस देन 8 होने वाली है, क्योंकि अगर यहाँ बेस 8 है तो यहाँ 9 तो हम यूज कर नहीं सकते, तो 0 to 7 possibilities है। तो ये दो टर्म हमें समझ आ गया। अब हम इसको सॉल्व करते हैं। एब्सोल्यूट वैल्यू वैसे ही निकालेंगे, जैसे कि ये हो जाएगा 4x plus 3 is equal to यहाँ पर हो जाएगा हमारा 8y plus 3। इसको अगर हमने सॉल्व किया तो ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा 4x equal to 8y और x equal to 2y। अब सेम यहाँ पर हम एक टेबल बनाते हैं और देखते हैं कि x और y की पॉसिबल वैल्यूज क्या क्या हो सकती है। यहाँ पर हमने x रख देते हैं और इधर हम y रखते हैं और सॉल्व करते हैं। यहाँ देखेंगे y की जो वैल्यूज है वो लेस देन 8 है, that mean 0 to 7 है, और x की वैल्यू ग्रेटर देन 4 होनी चाहिए। तो हम चेक करते हैं सबसे पहले अगर हमने y की वैल्यू 0 रखी और इस इक्वेशन में सेटिस्फाई किया तो x की वैल्यू भी 0 होनी चाहिए। अगर हमने y की वैल्यू 1 रखी तो x की वैल्यू 2 हो जाएगी, y की वैल्यू 2 रखा तो ये हमारा 4, 3 रखा तो 6, 4 रखा तो 8 और 5 रखा तो 10। इसी तरीके से 6 रखेंगे तो 12 और 7 रखेंगे तो 14। ये 7 8 पॉसिबिलिटीज है। अब देखेंगे ये दोनों इक्वेशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। हमने y का तो देख लिया which is less than 8 right है, बट x की वैल्यू ग्रेटर देन 4 होनी चाहिए। तो ये ऑप्शंस तो कैंसिल हो गए कि ये नहीं होने वाले। तो क्या क्या हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये और ये और ये। तो बेसिकली 5 पॉसिबल सॉल्यूशन है x और y के, और वो पॉसिबल सॉल्यूशन x और y के कौन कौन से हैं? एक है हमारा 6 3, 8 4, 10 5, 12 16 एंड 14 एंड 7। तो ये x और y के 5 पॉसिबल सॉल्यूशन है इस इक्वेशन के लिए। तो आपसे नंबर ऑफ पॉसिबल सॉल्यूशन बोले गए थे, ये रहा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 86। 86 में हमें कहा गया है the 16 bit 2's complement representation of an integer. एक इंटीजर का 16 बिट में आपको रिप्रेजेंटेशन दिया गया है और आपसे इसका डेसिमल वैल्यू पूछा है। तो देखेंगे 16 बिट में नंबर कुछ इस तरीके से दिया हुआ है, 4 time 1, then 4 time 1, then 4 time 1, then 0 1 0 1।
ये आपके पास एक 16 बिट का नंबर है और ये 2's complement में लिखा गया है। तो आप इसका MSB part देखेंगे, ये तो रहा MSB। अगर MSB हमारा 1 है that means जो नंबर है वो नेगेटिव नंबर है, और अगर MSB हमारा 0 होता तो वो नंबर पॉजिटिव होता। तो अब क्योंकि ये नंबर नेगेटिव में है, क्योंकि इसकी MSB value 1 है, तो इस नेगेटिव नंबर को हम एब्सोल्यूट वैल्यू, उसकी पॉजिटिव वैल्यू पता करने के लिए हम इसका 2's complement निकालते हैं। तो 2's complement निकालने के दो मेथड हैं। पहला ये कि इसका 1's complement निकालिए और उसमें आप 1 ऐड कर दीजिए, जो कि बहुत ही कॉमन यूज होता है। हम इसका एक शॉर्टकट मेथड यूज करते हैं। इस शॉर्टकट में आपसे ये कहा जाएगा कि आप LSB से स्टार्ट करिए और जैसे ही पहला 1 मिल जाए तब तक आपको सेम डिजिट लिखनी है। तो यहाँ पर जैसे कि हमें पहला ही 1 मिल गया, अब उसके बाद जितने भी डिजिट है उन सब का कॉम्प्लीमेंट कर दीजिए। जैसे कि ये 0 है तो आप इसको 1 कर दीजिए, 1 है तो 0, 0 है तो 1, और ये सारे हमारे ये 0 हो जाएंगे क्योंकि इन सबका कॉम्प्लीमेंट ये हो जाएगा। तो ये हो गया। अब ये देखेंगे, आपको पता होना चाहिए कि 8 4 2 1 से अगर करोगे तो ये 11 आ रहा है। क्या आ रहा है? 11। That means 11 को हम ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे और ये जो नंबर था ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा था, ये -11 को कर रहा था। तो ऑप्शन में देखेंगे हमारा डी ऑप्शन फिट बैठ है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। Now move to the question number 88। 88 में हमसे ये कहा गया है the representation of a value of a 16 bit unsigned integer x in a hexadecimal number. एक x number है हेक्साडेसिमल में which is BCA9। आपसे कहा गया है इसी x को अगर हम ऑक्टल में लिखें तो क्या होने वाला है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड करके वर्ड्स में बोल दिया, बाकी ये सिंपल है। इसमें ये कहा गया है कि ये जो नंबर है वो हेक्साडेसिमल में, हेक्साडेसिमल में आपसे बस इसका इक्विवेलेंट ऑक्टल रिप्रेजेंटेशन पूछा गया है। तो हमने कुछ नहीं करना, इस BCA9 को पहले हमने बाइनरी में लिखना है, 4-4 बिट के बाइनरी में, then उसकी ग्रुपिंग 3-3 बिट की करनी है। तो यहाँ पे आप पहले ये देख लें कि A जो होता है वो कुछ नहीं 10 है हमारा, B जो है वो 11 है एंड C जो है वो आपका 12 है। और 4 बिट की कोडिंग करनी है, that means आपको 8 4 2 1 के फॉर्मेट में लिखना है। तो B को अगर आप लिखोगे B which is 11 that means 8 0 1 1, C which is 12 that means 1 1 0 0, A जो है आपका वो 10 है that means 1 0 1 0 और 9 which is 1 0 0 1। तो ये था हमारा 9, ये जो है हमारा वो 10 है which is A, और आगे का ये रहा हमारा C which is 12 and this is your B, ये हमारा A है।
अब आपको इसके LSB से स्टार्ट करना और ग्रुपिंग करनी है। तो अगर हमने LSB से किया तो ये 0 0 1 which is 1, इधर का हम LSB की ग्रुपिंग करेंगे तो 1 0 1 which is 5, इधर ग्रुपिंग करेंगे 0 1 0 which is 2, now 1 1 0 which is 6, 0 0 1 which is 3 and this is 1। और अगर इस तरफ बिट्स नहीं है तो आप 0 0 लगा सकते हैं which is 1। That means ये रहा हमारा ऑक्टल का 136251। अगर आप ऑप्शन में देखेंगे तो ये रहा 136251, एक और ऑप्शन है बट यहाँ पे 7 है तो ये डी ऑप्शन हो जाएगा। नाउ जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which is question number 89, इसमें ये पूछा गया है number of 0 and ones in the binary representation. एक नंबर है आपका, डेसिमल में ही नंबर है, और इस नंबर से आपसे सिर्फ इसका बाइनरी रिप्रेजेंटेशन के अंदर कितने जीरो हैं और कितने वन है ये पूछे गए। तो ये रहा नंबर 10 into 256 plus का 5 into 16 plus 5। देखिए एक लॉन्ग मेथड तो ये है कि आप इसको पहले मल्टीप्लाई करिए, यहाँ मल्टीप्लाई करिए, ऐड करिए, ऐड करके एक बड़ा सा आपको डेसिमल नंबर मिल जाएगा, फिर उसको लॉन्ग डिवीजन मेथड से आप बाइनरी में कन्वर्ट करिए और देख लीजिए फिर उसमें कितने वन और कितने जीरो। जैसे कि ऐसे इसको अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगी 2560 प्लस 80 प्लस 5 और इनको ऐड करके आप एक निकाल दीजिए। बट ये काफी लंबा मेथड हो जाएगा तो इसके लिए एक शॉर्टकट करते हैं। शॉर्टकट में हम क्या करेंगे कि ये जो नंबर है इस नंबर को हम सबको 2 की पावर में लिखने की कोशिश करते हैं। जैसे कि इस 10 को अगर मैं 2 की पावर में लिखूं तो 2 की पावर 3 8 प्लस 2 की power 1 which is 2, that means 8 plus 2 जो हो जाएगा हमारा वो 10 हो जाएगा। अब बात रही 256 की which is 2 की पावर 8, then plus आपका 5 है तो 2 की पावर 2 प्लस 2 की पावर 0, 16 जो है वो हमारा 2 की पावर 4 हो जाएगा, प्लस 5 है that means 2 की पावर 2 प्लस 2 की पावर 0। ये हमने इसको 2 की पावर में लिख दिया। अब आपको एक सिंपल सा फॉर्मूला पता होना चाहिए कि a की पावर m into a की पावर n है, तो ये a की पावर m plus n हो जाए। इसको हम सॉल्व करेंगे तो 2 की पावर 3 की जब मल्टीप्लाई 2 की पावर 8 से होगा तो ये 2 की पावर 11 प्लस 2 की पावर 9, सेम प्रोसेस आगे रिपीट हो रहा है, 2 की पावर 6 प्लस 2 की पावर 4 प्लस 2 की पावर 2 प्लस 2 की पावर 0। ये हो गया, ये आपके पास ये मिल गया। अब इसमें देखेंगे यहाँ पे जो 2 की पावर 0 से स्टार्ट करके 2 की पावर 11 तक है, that means जो इतने बड़े नंबर का जो बाइनरी रिप्रेजेंटेशन होगा उसमें टोटल 12 डिजिट्स यूज होने वाली है, 0 से लेके 11। अब यहाँ पे जो वंस होगा वो उन उन प्लेस पर होगा जहां पर ये 2 की पावर्स है, that means 1 2 3 4 5 6, 6 places पर 1 होगा, टोटल 12 डिजिट की है तो जो जीरोस होगा वो भी 6 प्लेस पे होगा। कौन कौन से 6 प्लेस ये इस पर डिपेंड करेगा। जैसे कि जो 12वां डिजिट है वो 1 होगा, 11वां डिजिट इस तरीके से इस तरफ अगर आप LSB से भी स्टार्ट करें तो ये हो गया हमारा 0th digit, यहाँ पर 1, फर्स्ट डिजिट पे 0 होगा, सेकंड डिजिट पर 1 होगा, थर्ड डिजिट आपका 0 होगा, फोर्थ डिजिट 1 होगा, फिफ्थ डिजिट 0 होगा, सिक्स्थ डिजिट 1 होगा, सेवेंथ 0 आपका, एट्थ 0, नाइन्थ डिजिट पे 1 है, 10th आपका 0 और 11th digit पे 1। तो ये होगा आपका वैसे उसका बाइनरी रिप्रेजेंटेशन। अगर आप इसमें अभी भी काउंट करें तो 1 2 3 4 5 6, टोटल 6 1 है और बाकी 6 0। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर बी आपका फिट बैठता है। Now move to the question number 90। Question number 90 में हमसे ये पूछा गया है कि 292 जो कि एक डेसिमल नंबर है क्योंकि इसका बेस 10 लिखा हुआ है, which is equal to 1204 और बेस इसका x है। आपसे इसका x की वैल्यू पूछी गई है। आपने एब्सोल्यूट वैल्यू निकालनी है तो आप देखेंगे अगर आप इसको निकालेंगे तो ये 292 ही आएगा, जैसे कि 2 इंटू 10 की पावर 2 प्लस 9 इंटू 10 की पावर 1 प्लस 2 इंटू 10 की पावर 0 is equal to, अगर आप यहाँ पर करेंगे तो 1 into x cube plus 2 into x square plus 0 into x plus 4 into x की पावर 0। इसे अगर आप सॉल्व करेंगे तो ये आप देखेंगे आपका ये 200 plus 90 plus 2 which is 292 is equal to x cube plus 2x square plus 4। क्यों? क्योंकि आप यहाँ देखेंगे 0 इंटू एक्स आपका 0 हो जाएगा और किसी भी संख्या की पावर 0 होती है तो उसकी value 1, that means 4 into 1 is 4। ये आपका 4 इस तरफ आके माइनस हो जाएगा which is 288 is equal to x cube plus 2x square. अब देखेंगे एक क्यूबिक इक्वेशन बन गया है तो इसको हमें सॉल्व करना थोड़ा टफ हो जाएगा। तो आप इसमें एक सिंपल सा मेथड निकालिए। यहाँ देखिए मैंने एक्स स्क्वायर कॉमन ले लिया है तो which is x plus 2। अब आप पे जो भी अवेलेबल ऑप्शन है आप सिर्फ ऑप्शन पुट करिए और देखिए कि इसमें सेटिस्फाई करके आपको 288 आ जाता है। तो जो हमारा पहला ऑप्शन है 5, अगर मैं 5 का प्रोडक्ट करूंगी which is 25 and 5 plus 2 is 7। अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगी तो आप देखेंगे ये 35 carry 3 and 14 and 3 is 175 which is not possible, 288 नहीं है। अगर आप 6 से करेंगे तो 6 into 6 36 and 6 plus 2 is 8। अगर आप इसको करेंगे 6 8 48, कैरी 4 हो गया, 8 3 जा 24 एंड 4 288। तो ये पूरी तरह सेटिस्फाई हो रहा है। तो यहाँ पर हम हिट एंड ट्राई मेथड करेंगे, जो भी ऑप्शंस होगा उसमें वैल्यू पुट करके रखेंगे जिससे भी आंसर आ जाए। तो ऑप्शन नंबर ए तो नहीं है, ऑप्शन नंबर आपका बी है। 6 में रखने पे सेटिस्फाई हो रहा है, that means 6 का cube plus 2 into 6 square which is equal to हमारा 288 आया।
Now move to the question number 91। 91 में हमसे ये कहा गया है 43 एक नंबर है जिसका कि बेस x है, which is equal to the 34 base y। तो आपका फिर से पॉसिबल वैल्यूज आपसे वही पूछा है, पॉसिबल वैल्यूज बोल दो या पॉसिबल नंबर ऑफ सॉल्यूशन, बात एक ही। तो इसमें आपसे फिर से वही बात ध्यान रखना है कि x की जो वैल्यू होगी वो ग्रेटर देन 4 होने वाली है। क्यों? क्योंकि 4 डिजिट आप यूज कर चुके हो तो 5 या 5 से बड़ी होगी। और आप ये देखेंगे यहाँ पर भी जो y की वैल्यू है वो भी ग्रेटर देन 4 होने वाली है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे 4 यूज रखा है। अब इसको हम सॉल्व करते हैं तो ये इस तरीके से हो जाएगा 4x plus 3 is equal to 3y plus 4। ये हमारा हो जाएगा 4x minus 3y is equal to 4 minus 3 which is 1। तो आपसे यहाँ पर पॉसिबल नंबर ऑफ सॉल्यूशन नहीं पूछा था, यहाँ पर ये पूछा है possible value of x and y। X और y की कितनी वैल्यू आ सकती है उनको इससे मतलब नहीं है, उनसे ये पूछा है कि ये आप पे जो चार ऑप्शन है इस चारों में से कौन सा पॉसिबल वैल्यू हो सकता है। तो आपने यहाँ पे क्या करना है, फिर से ऑप्शन पुट करना है और ट्राई करना है। जैसे कि पहले मैं मान लेते हैं कि जो x की वैल्यू है वो 7 है, तो 4 into 7 minus 3 into 9, solve करके देखिए क्या इक्वल टू 1 आ रहा है। तो 7 4 जो आपका होता है 28 और 9 3 जो 27। हाँ, इसको आप माइनस कर रहे हो तो 1 हो रहा है, तो बेसिकली पहला ऑप्शन ही सेटिस्फाई हो गया, तो यही आंसर हो जाएगा। आप चाहो तो दूसरा ऑप्शन भी चेक कर सकते हो, जैसे कि अगर मैं 4 into 9 minus 3 into 7 करूँ तो 9 4 जा 36 और 3 7 जा 21, which is not equal to 1। तो ये बाकी ऑप्शन सेटिस्फाई नहीं होंगे, तो आपका ये ए ऑप्शन हो जाएगा। Now move to the next question which is question number 92। 92 में आपसे कहा गया है which system is used to refer amount of things, कि कोई भी चीज कितनी है उसको हमें किससे पता चलता है। जैसे कि अगर आपने ये लिखा है कि ये 5 है तो 5 कैसे पता चला, इसके नंबर के बेस से पता चलता है। तो एक हमारा नंबर सिस्टम होता है जो नॉर्मल मैथ्स में भी हम करते हैं, तो ये हमारा नंबर सिस्टम से पता चलता है किसी भी चीज के बारे में कि वो चीज कितनी है। नाउ हमारा क्वेश्चन नंबर है 93। 93 में पूछा गया number system define as a set of value that is used to represent. जैसे 92 में आपसे ये पूछा गया था कि उसको क्या बोलेंगे जिससे अमाउंट ऑफ थिंग्स पता चलता है, तो हमें पता चल गया था नंबर ऑफ सिस्टम होता है। तो अब इसका रिवर्स पूछा है कि नंबर सिस्टम से हमें क्या पता चलता है, क्या किसी चीज के हमें क्वालिटी पता चलती है? नहीं। क्या उसकी वैल्यू पता चलती है? नहीं। उसकी क्वांटिटी पता चलती है। Quantity means amount of thing, कि वो चीज है कितनी, ये हमें पता चलता है उसके नंबर सिस्टम से। तो ये हो गया आपका 93 का। अब आते हैं 94 पर। 94 में आपसे ये पूछा गया है बिट 0 एट पोजीशन 0, Sorry, bit at position 0 is usually referred as, उसको हम क्या बोलते हैं? जैसे कि कोई भी एक नंबर ले लेते हैं, जैसे कि आपके पास एक नंबर है 10, इस 10 को अगर आपसे बाइनरी में लिखने के लिए आपसे कहा जाए तो बाइनरी में आप लिखेंगे इस तरीके से। यहाँ से इसकी काउंटिंग स्टार्ट होती है, ये बिट 0 होता है, ये बिट 1 होता है, ये बिट 2 होता है, ये बिट 3 होता है। तो लोअर टू हायर इस तरीके से चलता है। तो आपसे ये पूछा गया कि ये जो पोजीशन 0 है इस वाले बिट को हम क्या बोलते हैं। तो इसको करने के लिए मैं पहले, वैसे तो इसको हम LSB बोलते हैं, LSB बोले तो लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट। अब इसको LSB बोलते क्यों है इसको हम पढ़ते हैं। ये मैंने इसको 8 4 2 1 मेथड से लिखा था कि दो तरह से इसके दो तरफ से बाउंड्रीज है, एक इस तरफ बाउंड्री और एक इस तरफ। सबसे पहले मैंने क्या किया, जो इसका इस तरफ वाला बाउंड्रीज है बिट 0 को, उसको चेंज कर दिया, वो 0 था उसको 1 कर दिया, बाकी जो चीज जैसे थे हमने उसको वैसे ही छोड़ दिया। तो आप देखेंगे कि ये नंबर क्या हो गया, 8 4 8 और 2 10 and plus 1 which is 11 हो गया। That means पहले नंबर 10 था, अब वो 11 हो गया। नेक्स्ट सिचुएशन में मैंने क्या किया कि इसका ये वाला जो राइट हैंड साइड वाला बिट है उसको चेंज किया, इस 1 को चेंज कर दिया 0, बाकी जो चीज जैसे थी वैसे ही, तो ये नंबर हो गया 2। तो देखेंगे कि अगर मैं इस लेफ्ट हैंड साइड वाले बिट को अगर मैं चेंज करती हूँ तो वो 10 से 11 हो जाता है, लेकिन अगर मैं इस तरफ वाले बिट को चेंज करती हूँ तो 10 से वो 2 चेंज हो जाता है। That means इसके अंदर हम ड्रास्टिक चेंज महसूस कर सकते हैं। तो इसीलिए जो भी नंबर इस तरफ होता है उसको हम बोलते हैं LSB, least significant bit, सबसे कम प्रभाव पड़ेगा उसके ऊपर। बट इस वाले को हम इस तरफ जो भी डिजिट होगा उसको हम बोलते हैं MSB, which is most significant bit. तो आपसे यहाँ पे बिट पोजीशन 0 पूछा गया, पोजीशन 0 इस तरफ से होता है तो ये LSB होता है। अगर आपसे लास्ट पोजीशन इधर से पूछा जाता तो वो MSB होता है। नाउ हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 95। 95 में कहा गया है in which system each digit has a weight corresponding to its position. Basically weighted number system के बारे में पूछा गया है। Weighted number system that means ऐसा नंबर सिस्टम जिसके उसके पोजिशनल वैल्यूज होती है। क्या होता है उसका? पोजिशनल वैल्यूज। हर एक बिट का अपना एक पोजिशन वैल्यू होता है। तो इसके अंदर हमारे पास बाइनरी नंबर आ जाते हैं, ऑक्टल नंबर आ जाता है हमारा, डेसिमल नंबर आ जाता है, हेक्साडेसिमल आ जाता है, और भी काफी सारे आ जाते हैं। तो आपसे कहा गया है कि इसके अंदर से कौन सा पोजिशनल नंबर है। तो वैसे तो इसका ऑप्शन सारे हो जाते हैं, बाइनरी नंबर सिस्टम भी होता है, डेसिमल भी होता है, ऑक्टल भी होता है, हेक्साडेसिमल भी होता है। पोजिशनल वैल्यू का मतलब क्या है? जैसे कि अगर कोई नंबर 0 1 0 ये बाइनरी में है, तो इसका पोजीशन का वेट ऐसा है कि इस 0 की मल्टीप्लाई 2 की पावर 0 से होता है, इस 1 की मल्टीप्लाई 2 की पावर 1 से होता है, इस 0 की मल्टीप्लाई 2 की पावर 2 से होगा। That means उसके पोजीशन के हिसाब से उसकी मल्टीप्लाई होती है कि वो किस पोजीशन पर है। अगर नंबर हमारा ऑक्टल में होता तो ऐसे मल्टीप्लाई होता 3 × 8 की पावर 0 प्लस 4 × 8 की पावर 1। That means उसकी पोजीशन के हिसाब से मल्टीप्लीकेशन होता है। नाउ हम बढ़ते हैं अगले, which is question number 96। इसमें यह कहा गया है कि if we replace on to with 1 and off with 0, तो उस नंबर सिस्टम को हम क्या कहेंगे। बेसिकली ये कहा गया कि अगर मैं ऑन को 1 बोलूं और ऑफ को बोलूं 0, तो ये सिंपल सी बात है, डिजिटल सिस्टम में ऑन एंड ऑफ या 0 एंड 1 जो नंबर होता है वो हमारा बाइनरी नंबर सिस्टम होता है। इसमें दो ही पॉसिबल डिजिट्स होती हैं, आइदर 0 और 1। इसको हम ऐसे भी बोलते हैं, कहीं पे लो एंड हाई बोला जाता है, ऑफ एंड ऑन बोला जाता है, या फिर low voltage and high voltage, इस तरीके से चीजें बोली जाती हैं। ये बाइनरी नंबर सिस्टम ही होता है। Now move to the next question which is question number 97। In this they are saying that the two's complement representation of -539। अगर आपको -539 को रिप्रेजेंट करना है in two's complement representation method, तो इसको आपको करने के लिए सबसे पहले आपने 539 को लिखना आना चाहिए। तो 539 को बाइनरी में लिखने के लिए हम इस तरीके से लिखते हैं। अगर मैं रखूँ यहाँ पे 1 2 4 8 16 32 64 128 256 and 512। I think इतने में हो जाना चाहिए। तो अगर आप 512 पहले लिख दें तो 539 में से 512 गया, which is approximately 27। 27 करने के लिए आप 16 and 4 which is 16 and 8 अगर हम ले लें तो 24, 24 and 2 26 plus 1 7, ये आपका हो गया। ये 539 को हमने रिप्रेजेंट कर दिया। किसको रिप्रेजेंट कर दिया हमने? 539। अब आप देखेंगे जो ऑप्शन है वो 3 डिजिट में और हेक्साडेसिमल है, तो हर एक डिजिट के लिए आपको 4-4 बिट चाहिए, तो 12 बिट में आंसर होना चाहिए। तो ये 3 3 6 3 9 1 10, 10 बिट में है, तो अगर हम इसको 12 बिट में लिखूं तो कुछ इस तरीके से लिख देंगे। इस तरह वैल्यू हम 0 डाल देते हैं, बाकी ये रहा 1 2 3 4 1 1 0 1, ये हमारा हो गया 539। अब आपने क्या रिप्रेजेंट करना, -539, और वो मेथड टूज कॉम्प्लीमेंट होना चाहिए। तो इस नंबर का आपको सिंपली टूज कॉम्प्लीमेंट निकालना है। टूज कॉम्प्लीमेंट के लिए दो मेथड है, आइदर आप पहले वंस कॉम्प्लीमेंट निकालिए और फिर उसको 1 ऐड कर दीजिए। दूसरा मेथड आपको बताया था कि इस LSB के तरफ से स्टार्ट करिए, डिजिट्स लिखते जाइए जब तक आपको पहला 1 ना मिल जाए। यहाँ पे हमें पहला 1 ही मिल गया। उसके बाद हर एक डिजिट का complement which is 0 1 0 0 1 1 1 1 0 1 1। अब आपसे इसका हेक्साडेसिमल में पूछा तो हेक्सा में आपको पता है ग्रुपिंग ऐसे कर देते हैं। अब आप देखेंगे ये 0 1 0 1 which is 5, यहाँ आप करेंगे तो 8 4 2 आपका ये हो जाएगा 14 and 8 4 2 1 which is 13। अब आपको ये 14 कैसे लिखते हैं, हम ई को लिखते हैं, 13 हम डी को लिखते हैं, तो which is DE5, option number B आपका फिट हो जाता है। तो आज के लिए इतना ही करते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर हमने 97 तक कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चंस की वीडियो हम अगली वीडियो में देखते हैं। धन्यवाद।